Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ टॉपिक है are you on the right path. क्या आप सभी सही पाथ फॉलो कर रहे हो या नहीं कर रहे हो? आपका मैनिफेस्टेशन ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है? तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी और आपको डेफिनेटली डिवाइन की तरफ से आपके लिए गाइडेंस क्या आ रही है मैं ये भी बताऊंगी। ठीक है, तो बिना देर करे स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या आता है। टाइमलेस है ये रीडिंग, जब भी आप यहाँ तक आए आप देख सकते हैं, आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिल सकती है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आप सही रास्ता फॉलो कर रहे हैं या नहीं, आप राइट पाथ पर हैं या नहीं, आपका मैनिफेस्टेशन ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं। Let's see. Wow, Archangel Metatron, six chakra, appreciation, okay, victory, hmm, door to romance, woman holding a heart, number 44। देखो मास्टर नंबर 33 और 44 यहाँ पर है। Door to personal healing and happiness, number 34, contract number 6, and we have strength. Wow, woman holding a coin and man holding a coin, Archangel Raphael, <laughs> and man holding a heart. Wow, देखो यहाँ पर ये दोनों भी हैं और आर्केंजल राफेल हैं और man holding a coin and woman holding a coin. Couple यहाँ पर आए हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइज, सबसे अच्छी बात है कि राइट नाउ आपके पास पीस ऑफ माइंड है और जब पीस ऑफ माइंड होता है तो हम कोई भी काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं और पूरे डेडिकेशन के साथ कर सकते हैं। राइट नाउ मुझे आपके आसपास कोई एनजाइटी या डिप्रेशन या स्ट्रेस नहीं दिख रहा है। पास्ट में दिख रहा था बट अभी नहीं दिख रहा है, तो अभी आप अच्छा कर रहे हो। सबसे पहली बात है ये। राइट नाउ आप अपने लव लाइफ भी मैनिफेस्ट कर रहे हो और अपने अपना वर्क भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपने फ्यूचर में कुछ बनने की कोशिश कर रहे हो जो इनडायरेक्टली आपके लव लाइफ में मैनिफेस्टेशन का पूरे अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। ठीक है, आपको अपनी लाइफ में कुछ अच्छा अचीव करना है। सेम कंडीशन आपके पार्टनर की भी है, वो भी अपनी लाइफ में बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं और कर रहे हैं। फिलहाल आप दोनों के जो हार्ट हैं वो कनेक्टेड हैं। Why? Because you have peace of mind. आपके पास पीस, पीस है आपके पास, दैट्स वाई।
एंड um, आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप राइट now आप ऐसी पोजीशन पर हो जहाँ पर आपको अप्रिशिएशन मिल रहा है। दुनिया आपको एडमायर कर रही है, आप अंदर से खुश हैं, आप अपना ध्यान रख रहे हो, अपनी स्किन का ध्यान रख रहे हो, अपने हेयर का ध्यान रख रहे हो, अच्छे से ड्रेसअप हो रहे हो और पॉजिटिव एटीट्यूड है आपका, ऑप्टिमिस्टिक हो। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जो एक बेटर लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सब आप में अभी मुझे दिख रहे हैं और आप इस विक्ट्री को मैनिफेस्ट कर रहे हो, हार्डवर्क कर रहे हो, स्ट्रेंथ आपके अंदर है, कॉन्फिडेंस आपके अंदर है, आप गिव अप नहीं कर रहे हो। ये सारी क्वालिटीज़ जो एक पर्सन में होनी चाहिए विक्ट्री पाने के लिए, वो सब मुझे आप में दिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप लव लाइफ में बहुत खुश हैं, लेकिन यस, आप सेपरेशन में खुश होने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक बहुत ही टफ काम है जिसमें आपको सक्सेस मिल रहा है। ये एक बड़ी अचीवमेंट है। अपने पर्सन से दूर रहकर, अपने लव्ड वन से दूर रहकर अपने वर्क पर फोकस करना, ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है और एक कोई इजी टास्क नहीं है, बट आप इसे कर रहे हो। आपका हार्ट चाकरा बैलेंस है, आप सबसे प्यार कर रहे हो या आप कोशिश कर रहे हो कि आप सबसे प्यार कर सको। आपके लिए भगवान ने ये दरवाज़ा खोला हुआ है जिसमें आपकी पर्सनल हीलिंग और हैप्पीनेस आपको मिल रही है, आपको हीलिंग मिल रही है, आर्क एंजल्स का सपोर्ट आपके पास है। जो भी कॉन्ट्रैक्ट आप साइन कर कर आए हो डिवाइन के साथ, आप उनको पूरा करने की कोशिश कर रहे हो, तो आपका हार्ड वर्क मुझे यहाँ पर दिख रहा है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर बोलूँगी कि आप बिल्कुल राइट पाथ पर हो। ये पाथ आपको आपकी विक्ट्री तक लेकर जाएगा, ठीक है। और आपके पास इनफ टाइम है अभी, तो आप इसमें गिव अप ना करें। जितना हो सके अपने पर्पस पे फोकस करें। आर्क एंजल, एंजल्स के से अपने लिए मदद मांगते रहें, प्रार्थना करते रहें, बिकॉज़ अब वो दिन दूर नहीं होगा अगर आपने ऐसे ही काम करा एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, तो आपकी लाइफ में ये रोमांस आने में देर नहीं लगेगी ज़्यादा, ठीक है। आपके सपने पूरे होंगे, आपकी विशेस पूरी होंगी, आप जो जिसका, और सबसे अच्छी बात है कि डिवाइन आपसे बहुत खुश हो जाएंगे अगर आपने अपने पर्पस को अचीव कर लिया, क्योंकि उन्होंने जिस काम के लिए आपको इस अर्थ पर भेजा है, अगर आप उसे करने में सक्सेसफुल होते हैं तो आपको डेफिनेटली एक बिग रिवॉर्ड मिलेगा, अवार्ड मिलेगा डिवाइन से, और आप बहुत खुश भी हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि आपने उनका दिया हुआ काम पूरा कर लिया होगा। तो इसीलिए गाइस जितना हो सके, आ, देखो ठीक है, हम अपने पर्सन से बहुत प्यार करते हैं और हम उन्हें कभी नहीं भूल सकते, लेकिन अपना पर्पस नहीं भूलना चाहिए। डिवाइन ने आपको किस लिए भेजा है? हम सब डिवाइन के ही, you know, divine के बनाए हुए लोग हैं और हमारे अन, और हम डिवाइन से ही बने हैं, ठीक है, उन्होंने ही हमें बनाया है, तो हमें उनसे भी बराबर प्यार करना है। और देखो, अगर आप इतनी आगे तक आ गए हो तो डिवाइन के साथ तो एक ऐसी बॉन्डिंग आपकी बन चुकी है भगवान के साथ जो कभी टूटेगी नहीं। आप ब्लाइंडली बिलीव करते हो उन पे, उनके प्रोसेस पर आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं है और आपको पता है कि जो भी हो रहा है वो उन्हीं के विल पावर के अंडर हो रहा है, तो सब कुछ एट दी एंड अच्छा होगा अगर आपने अच्छा किया तो।
क्योंकि डिवाइन ने आपको यहाँ पर एक काम देकर भेजा है, उस पर्पस को आपने फाइंड कर लिया है, I know that. अब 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 आप उसको कर रहे हो, आप प्रोसेस में हो और आप अच्छा पाथ फॉलो कर रहे हो और यही आपको विक्ट्री भी दे देगा। यहाँ से देखते हैं गाइस आपके लिए क्या आता है। डिस्पॉन्डेंस, ओके, डिस्पॉन्डेंस का कार्ड है। एक और कार्ड आ गया है फेथ। भले ही आप थोड़ा सा you know sad हैं और ट्रस्ट इश्यूज हैं, बट फिर भी आपको फेथ है डिवाइन पर कि सब कुछ एट द एंड ठीक हो जाएगा। विजडम आपके पास आ रहा है, नॉलेज आपके पास आ रही है। मुझे लगता है डिवाइन आपके लिए प्रेयर कर रहे हैं। आप, आप आपके लिए देखो यहाँ पे कैसे हाथ जोड़ के डिवाइन खड़े हैं, यहाँ पर अपनी ब्लेसिंग्स आपको दे रहे हैं। तो डिवाइन आपके साथ मुझे दिख रहे हैं। आप एक आइसोलेशन फेज में हैं राइट नाउ, बट यही फेज आपको आपके इनर वर्क को करने के लिए मजबूर कर रहा है। सो इस फेज से घबराना नहीं है, अपने प्रोसेस को कंटिन्यू रखना है। थोड़ा सा पेशेंस रखने की आपको ज़रूरत है। ये कुछ कमियां हैं गाइस जो निकल कर आ रही हैं, तो इस पर थोड़ा सा ध्यान रखिए, थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। और इस आइसोलेशन फेज को बुरा ना मान के, एक वर्स्ट फेज ना मानकर इसको लर्निंग फेज मानिए और इसमें काम करते रहिए। अदरवाइज आपके पास विजडम है, आप अपनी लाइफ को रिकवर कर सकते हो। जो जो पैटर्न अनसॉल्व्ड हैं उनको सॉल्व कर सकते हो। जो आपके लॉस्ट पार्ट्स हैं या जो आपने अभी तक अपनी वर्थ नहीं पहचानी, अपनी पावर नहीं पहचानी, ये राइट टाइम है अपने आप को अच्छे से रिकॉग्नाइज करने का कि ये कितने वर्थी आप हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको अपने लिए सोचना है, स्टैंड लेना है, काम करना है। अदरवाइज डिवाइन का सपोर्ट आपके साथ है, डिवाइन आपके साथ मुझे पूरे तरीके से दिख रहे हैं, आपको सपोर्ट कर रहे हैं, तभी आपके पास अभी पीस ऑफ माइंड है। आपकी सोल क्या कर रही है और या क्या सोच रही है, लेट्स सी। आपकी सोल जर्नी से कहा, वाओ, प्राइड, आपको प्राइड है खुद पर कि आप अच्छा कर रहे हो, very good, I love myself. ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपने अपने आप से प्यार करना है। And I see myself in everyone. Wow, देखो आपकी सोल ना आपसे यही कह रही है। मैंने आपको यस गाइज, पता ही क्या है, uh, आपको ना राइट नाउ कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा। अगर आपने किसी को माफ़ नहीं करा है अभी तक, और या माफ़ आपसे आप कर नहीं पा रहे हो, आप चाहते तो माफ़ करना बट आप कर नहीं पा रहे हो, तो आपके पास एक तरीका है, आई लव माई सेल्फ। आप अपने आप से प्यार करो। And I see myself in everyone. अपने आप को ही हर किसी में देखो। सपोज दैट अगर आप अपने कोई फ्रेंड है या आपकी कोई कज़न है, सपोज दैट आपकी कोई कज़न सिस्टर है, वो आपको बहुत हेट करती है, आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, या फिर आपकी रियल सिस्टर ही है, सपोज दैट वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं करती, आपसे हेट करती है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करती है, आपको गिल्ट फील कराती है, तो आप उसको, अब ऐसे पर्सन को माफ़ करना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर आप अपने आप को उसकी जगह रखेंगे और सामने अपनी बहन में अपने आप को ही देखेंगे तो आप उसे माफ़ कर पाओगे।
और उसे प्यार भी कर पाओगे। ठीक है, ये चीज़ आपके लिए इम्पॉर्टेंट है और आपकी सोल आपको यही करने के लिए कह रही है। Humour, I choose to be focus on the lighter side of my life. आपको यही चूज करना है कि आप लाइटर साइड में देखें अपने, अपने आप को, ठीक है, डार्क में नहीं, लाइटर साइड में। Grief, I understand that losing something it's an opportunity to appreciate it. जब भी हम कभी कोई चीज़ खोते हैं तो डेफिनेटली वहीं से कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी आती है जिसकी वजह से हमें कुछ नया करने के लिए चांस मिलता है। तो इसलिए ग्रीफ में रहने का कोई भी पॉइंट नहीं बचा है यहाँ पर, ठीक है। कुछ दिक्कतें हैं जो अभी सॉल्व करनी है आपको, ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने अभी आपको बताए हैं। आप अच्छा पाथ फॉलो कर रहे हो, बस कुछ कमियां हैं उनको, उनको थोड़ा सा, मतलब ये कमियां नहीं है गाइस, जैसे कि आप किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे हो तो ये एक बहुत मेजर फैक्टर हो चुका है। बाकी आप अपने आप को लाइटर साइड में देख रहे हो, आप कुछ भी अगर आपने खोया है तो वहाँ से आपको लग रहा है कि आप कुछ नया सीख पा रहे हो, ये एक पॉजिटिव एटीट्यूड है। अदरवाइज अभी एक आइसोलेशन फेज में हो तो इसको एक लर्निंग फेज मानो। थोड़ा सा पेशेंस की कमी दिख रही है आप में, इसको पूरा कर लो और अपनी रिकवरी पर ज़्यादा ध्यान दो राइट नाउ, तो सब कुछ मुझे अच्छा होते हुए दिख रहा है और आपको सक्सेस मिलेगा, आपका मैनिफेस्टेशन पूरा होगा, आप सही पाथ पर हो, बस थोड़ी सी कमियां हैं इनको ठीक कर लो, देन आपको विक्ट्री जल्द से जल्द मिलेगी, ठीक है। Guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।